Hello student, स्वागत है आपका हमारे quick study channel पे, जिसमें मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ राजस्थान की कला संस्कृति का टॉपिक राजस्थान की स्थापत्य कला। स्टूडेंट, आज हम राजस्थान की स्थापत्य कला के टॉप क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। साथ ही साथ स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं, आप हमारी वीडियो पूरी देखिए जिससे आपका जो टॉपिक है वह सही से और पूरा क्लियर हो पाए। आप हमारी वीडियो अधूरी या शुरू करके छोड़ देते हैं या स्किप करके देखते हैं, जिससे आपका जो टॉपिक है वह ढंग से क्लियर नहीं हो पाता है और एग्जाम में आपके क्वेश्चन गलत होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप हमारी वीडियो पूरी देखिए जिससे आपका जो टॉपिक है वो पूरा क्लियर हो सके और आपके एग्जाम में क्वेश्चन गलत होने के चांसेस कम रहे। तो स्टूडेंट, मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारी वीडियो पूरी देखेंगे और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको जो न्यू वीडियो नोटिफिकेशन है चैनल को सब्सक्राइब करते ही जल्दी से मिल जाए, जिससे आप अपनी तैयारी रेगुलर रख पाएँ। आज का हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, अपनी गोपुरम आकृति के लिए प्रसिद्ध रंगनाथ मंदिर जिसका निर्माण सेठ पूरनमल ने 1844 ईस्वी में करवाया था, वह कहाँ स्थित है? हमसे ये पूछा गया है। तो हमारा सॉरी हमारे ऑप्शन है option A Pushkar, option B Nathdwara, option C Karauli, option D है Abu road. Question number first में सही आंसर है ऑप्शन ए, इसका निर्माण पूरनमल ने 1844 में अजमेर के अंदर करवाया है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो ये मंदिर है वह द्रविड़ शैली में निर्मित मंदिर है और मूलतः यह मंदिर विष्णु भगवान का मंदिर है। साथ ही साथ इसका जो निर्माण कंप्लीट हुआ था वह पूरनमल द्वारा 1844 के अंदर हुआ था। पुष्कर जो कि अजमेर में पड़ता है, ये वहाँ पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, चित्तौड़गढ़ का कुंभ स्वामी मंदिर किस देवता को समर्पित है? हमारे ऑप्शन है option A Surya, option B Shiv, option C Vishnu, option D है भैरवनाथ। क्वेश्चन नंबर टू में सही आंसर है ऑप्शन सी विष्णु। चित्तौड़गढ़ का जो कुंभ स्वामी मंदिर है वह विष्णु भगवान को समर्पित है। यह मंदिर जो कि महामारू शैली में निर्मित है। अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन। स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर पता है तो आप इनका जवाब कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। नाथद्वारा मंदिर का निर्माण किसने और कब करवाया? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए कुंभा ने 1518 में, राज सिंह ने सोलह सौ इक्यानवे में, उदय सिंह ने 1527 में, राणा प्रताप ने 1567 में। क्वेश्चन नंबर थ्री में सही आंसर है ऑप्शन बी राज सिंह द्वारा सोलह सौ इक्यानवे के अंदर नाथद्वारा मंदिर का निर्माण करवाया गया है। नाथद्वारा जो है वह मंदिर श्रीनाथ जी का मंदिर है।
और यह मंदिर जो कि राज सिंह द्वारा गोमती नदी के पानी को रोककर राजसमंद झील का जो निर्माण करवाया था, उसके किनारे पर 25 बड़े शिलालेखों, इसी के पास जो 25 इस मंदिर का जो निर्माण राज सिंह ने करवाया था, उसी के पास में जो 25 बड़े शिलालेख पर संस्कृत में मेवाड़ का इतिहास लिखा हुआ है, जिसे राज प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है। अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, ऋषभदेव का मंदिर कहाँ स्थित है? हमारे ऑप्शन है option A Udaipur, option B Bikaner, option C Jaipur, option D है भीलवाड़ा। क्वेश्चन नंबर फोर में सही आंसर है ऑप्शन ए उदयपुर। उदयपुर के अंदर ऋषभदेव जी का मंदिर स्थित है और यह न, यह मंदिर जो कि कोयल नदी पर स्थित है। साथ ही साथ यहाँ पर केसर चढ़ाने के कारण ऋषभदेव जी को केसरिया नाथ के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, कुंभ श्याम मंदिर किस किले में स्थित है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए चित्तौड़गढ़ किला, ऑप्शन बी आमेर किला, ऑप्शन सी कुंभलगढ़ किला, ऑप्शन डी अचलगढ़ किला। क्वेश्चन नंबर फाइव में सही आंसर है ऑप्शन ए कुंभ श्याम मंदिर जो कि चित्तौड़गढ़ दुर्ग के अंदर स्थित है और इसका निर्म यह इसका जो निर्माण है वह मामारू शैली के अंदर है, बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, मंदिरों व जिले को सुमेलित कीजिए। तो हमारा ऑप्शन है option A Kameshwar Mahadev Alwar, option B Sheetaleshwar Jodhpur, option C Pipla Mata Jhalawar, option D है नीलकंठ पाली। हमारे जो कूट है वह है ए एक तीन चार दो, बी चार तीन दो एक, सी चार दो तीन एक, डी एक दो तीन चार। क्वेश्चन नंबर सिक्स में सही आंसर है ऑप्शन बी चार तीन दो एक, इसका सही कूट होगा। मैं आपको मिलान करके बता देता हूं ताकि आपको क्वेश्चन सही से समझ में आए। ऑप्शन जो हमारा ए है कामेश्वर महादेव, जिसका सही मिलान रहेगा पाली के अंदर यह स्थित है। दूसरा है शीतलेश्वर, जिसका सही मिलान रहेगा झालावाड़ के अंदर स्थित है। तीसरा है पीपला माता, जो कि जोधपुर के अंदर स्थित है। और चौथा है नीलकंठ, जो कि अलवर के अंदर स्थित है। अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, राजस्थान में एक देवी मंदिर जहां चूहे बहुत अधिक संख्या में निवास करते हैं का नाम है। जहां पर चूहे सर्वाधिक संख्या में है उस माता का क्या नाम है या उस देवी का क्या नाम है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन है अम्बे माता मंदिर, ऑप्शन बी दुर्गा माता मंदिर, ऑप्शन सी चामुंडा माता मंदिर, ऑप्शन डी है करणी माता मंदिर। क्वेश्चन नंबर सेवन में सही आंसर है ऑप्शन डी करणी माता मंदिर, जहां पर सर्वाधिक मात्रा में चूहे पाए जाते हैं। और यह मंदिर जो कि बीकानेर में देशनोक गांव के अंदर स्थित है।
और इस मंदिर को टेम्पल टेंपल ऑफ रेट्स भी कहा जाता है, क्योंकि चूहे के कारण इसे टेम्पल ऑफ रेट कहा जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो चूहे पाए जाते हैं उन्हें काबा कहते हैं। और यहाँ पर जो करणी माता का मंदिर है वहाँ पर चैत्र नवरात्रा व आश्विन माह में मेला बढ़ता है। स्टूडेंट, वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। और मैं चाहता हूं कि आप हमारी वीडियो को पूरा देखिए, इससे आपका जो टॉपिक है वह सही से और पूरा क्लियर हो पाए, जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन गलत होने के चांसेज कम रहे। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वह है क्वेश्चन नंबर एट, गालव ऋषि की तपोस्थली गलताजी मंदिर कहाँ स्थित है? तो हमारे ऑप्शन है, option A Sawai Madhopur, option B Kota, option C Ajmer, option D Jaipur. Question number eight में सही आंसर है ऑप्शन डी जयपुर। जयपुर के अंदर जो गालव ऋषि की तपोस्थली है वह गलताजी जयपुर के अंदर स्थित है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इसे जयपुर के बनारस के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ पर जो मेला बढ़ता है वह प्रतिवर्ष मार्ग शीर्ष की कृष्ण प्रतिपदा को मेला बढ़ता है। अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, इंडो आर्यन शैली में बना भगवान विष्णु को समर्पित प्रसिद्ध जगदीश मंदिर कहाँ स्थित है? हमारे ऑप्शन है option A Pali, option B Chittorgarh, option C Udaipur, option D है करौली। क्वेश्चन नंबर नाइन में सही आंसर है ऑप्शन सी, यह मंदिर उदयपुर के अंदर स्थित है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, यह जो मंदिर है वह भगवान विष्णु को समर्पित है और इसका जो निर्माण करवाया गया था उससे यह इसके इस मंदिर के बारे में यह बोला जाता है कि इसका निर्माण निर्माण सपनों में हुआ या सपनों में बना मंदिर कहलाता है। अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, आभानेरी मंदिर कहाँ स्थित है? तो हमारे ऑप्शन है option A Sirohi, option B Baran, option C Dausa, option D है सीकर। क्वेश्चन नंबर टेन में सही आंसर है आभानेरी मंदिर है वह दौसा के अंदर स्थित है और यह दौसा के अंदर चांद बावड़ी के परिसर में स्थित है। और यह मंदिर जो कि हर्षद माता को समर्पित है, जो हर्षद माता है, हर्षद माता को यह मंदिर समर्पित है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, यह मंदिर जो कि आठवीं शताब्दी में गुर्जर प्रतिहार स्थापत्य शैली का प्रसिद्ध मंदिर माना जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन। स्टूडेंट, आप हमारी वीडियो को पूरी देखें जिससे आपको टॉपिक पूरा समझ में आए। और चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। आमेर का जगत शिरोमणि मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया था? तो हमारे ऑप्शन है option A Rana Sanga, option B Uday Singh, option C Bhagwan Das, option D है Rani Kanakavati. Question number eleven में सही आंसर है ऑप्शन डी रानी कनकावती द्वारा आमेर में जगत शिरोमणि का मंदिर का निर्माण जो कि कनकावती द्वारा करवाया गया, जो कि अपने पुत्र जगत सिंह की याद में इस मंदिर का निर्माण करवाया गया था। और यहाँ पर कृष्ण की काली प्रतिमा स्थापित है, यानी कि कृष्ण की काली पत, काले पत्थर से बनी मूर्ति स्थित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, गलता तीर्थ पर स्थित मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो हमारे ऑप्शन है option A Shri Ram, option B Shri Krishna, option C Agni, option D है सूर्य। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में सही आंसर है ऑप्शन डी सूर्य। गलता तीर्थ पर स्थित मंदिर जो कि सूर्य भगवान को समर्पित है और इसे मंकी वैली के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर अधिक मात्रा में या अधिक संख्या में बंदर पाए जाते हैं और इसे जयपुर का बनारस भी कहा जाता है। और यहाँ पर जो गलता जी को एक और दूसरा नाम है गलता जी का, जिसे उत्तरी तोताद्री बोला जाता है। और यहाँ पर रामानंदी संप्रदाय की पीठ की स्थापना भी की गई है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, रंगनाथ जी का मंदिर कहाँ स्थित है? तो हमारे ऑप्शन है option A Nathdwara, option B Pushkar, option C Jaipur, option D है बीकानेर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में सही आंसर है ऑप्शन बी पुष्कर। पुष्कर में रंगनाथ जी का मंदिर है और यह मंदिर जो कि दक्षिण भारतीय स्थापत्य शैली का मंदिर माना जाता है। और यहाँ पर जो रंगनाथ जी का मंदिर है वहाँ पर भगवान विष्णु की मूर्ति है या रंगनाथ जी को भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मेहंदीपुर बालाजी का मंदिर स्थित है। स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को पूरा देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। मेहंदीपुर बालाजी का मंदिर कहाँ स्थित है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए आगरा जयपुर मार्ग पर, ऑप्शन बी आगरा कोटा मार्ग पर, ऑप्शन सी आगरा दिल्ली मार्ग पर, ऑप्शन डी जयपुर टोंक मार्ग पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में सही आंसर है मेहंदीपुर बालाजी का मंदिर आगरा जयपुर मार्ग पर स्थित है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, मेहंदीपुर बालाजी को घाटा मेहंदीपुर के नाम से भी जाना जाता, सॉरी घाटा मेहंदीपुर बालाजी के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ पर भूत प्रेतों का इलाज होता है, इसलिए यह मंदिर विश्व प्रसिद्ध है भूत प्रेतों के इलाज के लिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, श्री रंगनाथ के वैष्णव मंदिर के लिए प्रसिद्ध नाथ द्वारा किस नदी के किनारे स्थित है? तो हमारे ऑप्शन है option A Chambal, option B Mahi, option C Luni, option D है बनारस। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में सही आंसर है ऑप्शन डी बनास। स्टूडेंट, यहाँ पर जो बनारस लिख रखा है वहाँ पर आएगा बनास, जो बनास नदी है उस पर उसके किनारे पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर, यहाँ पर बनास कर लीजिए स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मुरारी दास मंदिर स्थित है। तो हमारे ऑप्शन है option A Jaipur, option B Kota, option C Alwar, option D Udaipur. Question number sixteen में सही आंसर है ऑप्शन बी कोटा। कोटा के अंदर मुरारी दास मंदिर स्थित है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, चाकसू का शीतला माता मंदिर किसने बनवाया था? तो हमारे ऑप्शन है option A Man Singh, option B Pratap Singh, option C Jai Singh, option D Madho Singh. Question number seventeen में सही आंसर है ऑप्शन डी माधो सिंह द्वारा चाकसू की शीतला माता का मंदिर बनवाया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, मंदिर और स्थान के निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? स्टूडेंट आप हमारी चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। और साथ ही साथ स्टूडेंट आप हमारी वीडियो पूरी देखिए जिससे आपका जो टॉपिक है वह सही से और पूरा क्लियर हो पाए, जिससे एग्जाम में आपकी क्वेश्चन गलत होने के चांसेज कम रहे। आपको कुछ भी जानना हो या कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए सास बहू मंदिर टोंक, ऑप्शन बी कपिल मुनि मंदिर कोलायत, ऑप्शन सी गोविंद देव जी मंदिर जयपुर, ऑप्शन डी है एकलिंग जी मंदिर Udaipur. Student question number eighteen में सही आंसर है ऑप्शन ए सास बहू मंदिर जो कि टोंक में स्थित है होकर यह नागदा उदयपुर के अंदर स्थित है। इसका दूसरा नाम सहस्त्रबाहु मंदिर भी है। यह आम लोगों के बोलने के कारण इस मंदिर का नाम सास बहू मंदिर पड़ गया। इसका जो निर्माण हुआ था वह नौवीं और दसवीं शताब्दी के अंदर हुआ था। और यहाँ पर जो वास्तु यह यह मंदिर वास्तु शिल्प के अतुल्य उदाहरण के रूप में माना जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, देलवाड़ा स्थित आदिनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो हमारे ऑप्शन है option A Baghela Raja Karan, option B Vimal Shah, option C Chandragupta Maurya, option D है संप्रति। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में सही आंसर है ऑप्शन बी विमल शाह द्वारा देलवाड़ा स्थित आदिनाथ के मंदिर का निर्माण करवाया गया है। और यह मंदिर का निर्माण जो विमल शाह ने करवाया था यह एक हज़ार इकतीस के अंदर करवाया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर किस जिले में है? तो हमारे ऑप्शन है option A Banswara, option B Jaipur, option C Udaipur, option D है राजसमंद। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में सही आंसर है ऑप्शन ए बांसवाड़ा। बांसवाड़ा के अंदर त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर स्थित है और यह मंदिर जो कि त्रिपुरा सुंदरी की मूर्ति है, यह मूर्ति काले पत्थरों से बनी हुई और इसे ही लोग तुरताई माता या त्रिपुरा महालक्ष्मी के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, प्राचीन तांत्रिक शक्तिपीठ सुंडा माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए जालोर जिले में, ऑप्शन बी जोधपुर जिले में, ऑप्शन सी झुंझुनू जिले में, ऑप्शन डी है सीकर जिले में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में सही आंसर है ऑप्शन ए जालोर जिले के अंदर तांत्रिक शक्तिपीठ सुंडा माता का मंदिर स्थित है और इस मंदिर की जो ऊंचाई है वह समुद्र तल से 1220 मीटर ऊंचाई पर यह बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, रणकपुर के जैन मंदिर में कितने खंभे हैं? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 1100, ऑप्शन बी 1111, ऑप्शन सी 1144, ऑप्शन डी ग्यारह सौ, सॉरी ऑप्शन सी है 1444, ऑप्शन डी है 1144। क्वेश्चन नंबर 22 में सही आंसर है ऑप्शन सी 1444, जो कि रणकपुर के जैन मंदिर में खंभे हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इस मंदिर के गर्भगृह में जो भगवान आदिनाथ की मूर्ति विराजमान है, इसका निर्माण पाली जिले के मथाई नदी के किनारे महाराणा कुंभा के समय जो धरण शाह था उनके द्वारा करवाया गया और इनका जो शिल्पी या जो वास्तुकार था वह देपा था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, आभानेरी का हर्षत माता मंदिर निम्नलिखित में से कौन सी स्थापत्य शैली में बने बना हुआ है? तो हमारे ऑप्शन है option A Gupta, option B Gurjar Pratihara, option C है मौर्य, ऑप्शन डी है द्रविड़। क्वेश्चन नंबर 23 में सही आंसर है ऑप्शन बी गुर्जर प्रतिहार शैली में जो आभानेरी का हर्षत माता मंदिर है वह बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, रणकपुर के मंदिर प्रसिद्ध पर्यटक स्थल जिनका संबंध है? तो हमारे ऑप्शन है हिंदू धर्म, ऑप्शन बी जैन धर्म, ऑप्शन सी बौद्ध धर्म, ऑप्शन डी है पारसी जैन। क्वेश्चन नंबर 24 में सही आंसर है ऑप्शन बी जैन धर्म से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से किसे राजस्थान का मिनी खजुराहो कहा गया है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए एकलिंग मंदिर उदयपुर, ऑप्शन बी भंडदेवरा मंदिर, ऑप्शन सी किराड़ू बाड़मेर, ऑप्शन डी है त्रिपुरा सुंदरी तलवाड़ा। क्वेश्चन नंबर 25 में सही आंसर है ऑप्शन बी भंडदेवरा मंदिर, जो कि बारा के अंदर स्थित है। यह मंदिर राजस्थान के मिनी खजुराहो के रूप में जाना जाता है और इस यह मंदिर जो कि 10वीं शताब्दी में इसका निर्माण माना जाता है। स्टूडेंट, ये थे हमारी राजस्थान की कला संस्कृति का टॉपिक स्थापत्य कला से टॉप 25 क्वेश्चंस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए subscribe. Student, thank you very much video देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।